नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। हमारी वीडियो को देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही जो साइड में बेल आइकन भी आपको दिखाई दे रहा है उस पर भी आप क्लिक कर दें ताकि हमारी वीडियो का लिंक सबसे पहले आप तक पहुंचे और ज्योतिष संबंधी सभी जानकारियाँ आपको प्राप्त होती रहे। आज हम बात करेंगे सूर्य के कुंभ राशि में प्रवेश करने के बारे में। सूर्य का जो कुंभ राशि में प्रवेश हो रहा है बारह फरवरी को रात को नौ बजकर ग्यारह मिनट पर, तो क्या परिणाम ये सभी राशि को देंगे? क्योंकि कुंभ राशि जो है शनि की राशि है। इससे पहले सूर्य मकर राशि में चल रहे थे और मकर राशि भी शनि की ही राशि है और अब कुंभ राशि में जा रहे हैं। तो एक महीना यहाँ भ्रमण करेंगे, तो एक महीने तक क्या परिणाम सभी राशियों का रहेगा, आज इसी बारे में हम चर्चा करेंगे। तो पहले हम बात करते हैं मेष राशि के बारे में। मेष राशि वालों के लिए जो है इस समय भाग दौड़ ज़्यादा रहेगी और कार्य में सफलता इन्हें मिलेगी। जो भाग दौड़ है वो इनकी काम आएगी, क्योंकि हो सकता है काम को लेकर इन्हें ज़्यादा भाग दौड़ करनी पड़े, कहीं नौकरी के लिए जा रहा हो या कहीं बिजनेस व्यापार शुरू करने के लिए, इसी सिलसिले में काफ़ी भाग दौड़ इनकी होगी। मगर ये जो भी समय है ये बहुत उत्तम समय इनके लिए है, मेष राशि वालों के लिए। उनके कार्य में जो सफलता इन्हें प्राप्त होगी, अपने से छोटों से भी इन्हें लाभ होगा। कोई छोटे घर में छोटे भाई बहन है या जहाँ भी ऑफिस में कार्य करते हैं वहाँ पे कार्यस्थल पर भी जो इनसे छोटे उम्र से वो भी इन्हें सपोर्ट करेंगे। और नौकरी के लिए यदि कहीं ये जा रहे हैं तो नौकरी में भी इनकी उन्नति होती नजर आ रही है। इनकी उन्नति के जो है द्वार अब शीघ्र खुलने वाले हैं। वृषभ राशि की बात करें तो ज़मीन से जुड़ी कोई समस्या आपकी दूर होगी। इस दौरान आप कोई नया वाहन या नया मकान परचेस करेंगे, कोई भूमि आप खरीद सकते हैं और आर्थिक संपत्ति में आपकी बढ़ोतरी होगी। कहीं जगह या किसी जगह आप ज़मीन लेने की सोच रहे हैं तो ये कार्य आपका संपन्न होगा। इस दौरान बनाई गई आपकी नई योजनाएं भी सफल होगी। और यदि कोई कोई पुराना रोग है, घर में जुड़ा हुआ किसी को दिक्कत आ रही है तो वह परेशानी भी अब दूर हो जाएगी और ज़मीन जायदाद के मामले में भी आपको फ़ायदा होगा। मिथुन राशि की यदि बात करते हैं तो इस दौरान आपकी जो है विद्या उत्तम रहेगी और बुद्धि से आप सही निर्णय लेंगे, यानी कि आपकी विवेक शक्ति जो है मजबूत होगी। और साथ ही साथ शिक्षा के क्षेत्र में भी आपकी उन्नति अच्छी रहेगी। यदि आप जिस क्षेत्र से आपने शिक्षा क्षेत्र पढ़ाई की है जुड़ी हुई, उसी क्षेत्र में आपकी जो है कहीं भी कार्य होने की संभावना बन रही है। हो सकता है उसी जगह किसी नौकरी में आपकी पदोन्नति हो जाए। संतान पक्ष आपका मजबूत रहेगा और साथ ही साथ सट्टा लॉटरी कहीं आप लगा रहे तो उसमें भी आपको लाभ होने की आशंका बन रही है।
कर्क राशि की यदि बात करते हैं तो कर्क राशि वालों के लिए जो ये समय मिला जुला रहेगा। कोई पुराना रोग यदि आपको चला आ रहा है तो वो अब की बार समाप्त हो जाएगा, क्योंकि काफ़ी परेशानी से अभी तक कर्क राशि वाले गुजर रहे थे, कुछ बीमारी इन्हें लगी हुई थी और इनके कार्य में जो सफलता मिलेगी इन्हें, नौकरी में भी जो है इनकी तरक्की होगी और कोई शत्रु इन्हें जो परेशान कर रहे थे वे अब स्वयं ही समाप्त हो जाएंगे, शत्रु भी इनके जो दूर हो गए। यदि आपने इस दौरान कोई कर्जा लिया था, इससे पहले जो कर्जा लिया था उसमें काफ़ी दिक्कत आपको आ रही थी उतारने में, तो अब की बार ये कर्जा भी आपको समाप्त हो जाएगा। तेरह तारीख के बाद आपका कर्जा समाप्त होने का भी अब समय आ गया है। सिंह राशि की यदि बात करें तो सिंह राशि वालों के लिए भी समय अच्छा है। पति पत्नी के जो है संबंध आपके मधुर रहेंगे। शादी विवाह, हालांकि शादी विवाह को लेकर कोई प्रस्ताव भी नहीं आएगा। शादी विवाह से जुड़े कोई भी कार्य आपके इस दौरान संपन्न नहीं होंगे, तो शादी विवाह के ये समय अच्छा नहीं है। तो शादी विवाह को लेकर अभी कोई भी कार्य बात आगे ना बढ़ाएं, नहीं तो कोई भी कार्य भी अच्छा नहीं होगा। हालांकि और साझेदारी का यदि आप काम कर रहे हैं तो साझेदारी में आपको सफलता मिलेगी। किसी के साथ यदि आप कोई फर्म खोल रहे हैं या फर्म में जुड़ रहे हैं, किसी के साथ कहीं पार्टनरशिप में आप काम कर रहे हैं, तो ये आपकी सफलता आपको मिलेगी इस कार्य में, साझेदारी में। इस दौरान पति पत्नी के जो संबंध भी मधुर रहेंगे और कोई भी नया व्यापार आप शुरू कर सकते हैं। यदि कोई नया व्यापार इस दौरान शुरू कर रहे हैं तो वह आपको निश्चित ही सफलता दिलाएगा। कन्या राशि की बात करें तो आपके लिए समय अनुकूल नहीं है। कोई चोट आपको लग सकती है। इस दौरान गाड़ी चलाते समय सावधानी रखें, कोई दुर्घटना आपके साथ कहीं घटित हो सकती है। सफलता आपको कम ही मिलेगी, क्योंकि सफलता अभी सफलता के चांस ज़्यादा आपके नहीं लग रहे हैं। हालांकि कोई पुरानी विरासत आपको मिल सकती है, कोई छुपी विरासत या कोई पुरानी अपने घर की विरासत आपको प्राप्त हो सकती है, लेकिन चोट से आपको खतरा रहेगा। तो इस दौरान जो है वाहन चलाते समय थोड़ा सा सावधानी बरतें, नहीं तो कुछ भी घटित हो सकता है। तुला राशि की बात करें तो आपके लिए समय बहुत अनुकूल है। आपका भाग्य उन्नति का समय आ गया है और भाग्य में उन्नति आपकी निश्चित लग रही है। कोई कार्य जो बहुत पुराने समय से रुका हुआ था वो अब की बार पूरा हो जाएगा। धर्म धार्मिक कार्यों में आपका मन लगा रहेगा और आप धर्म से जुड़े हुए नए नए कार्य करेंगे। कोई योजना जो है बना रहे वो भी सफल हो जाएगी और भाग्य में आपकी वृद्धि होगी। कार्य में आपकी सफलता, जहाँ कार्य क्षेत्र आपका, जहाँ पे आप कार्य करते हैं वहाँ भी आपको सफलता। वृश्चिक राशि की बात करें तो आपकी इस दौरान आर्थिक स्थिति काफ़ी मजबूत रहेगी। पिता से आपको लाभ होगा। पिता से जुड़े हुए किसी कार्य को आप संभाल सकते हैं, यानी कि जो कोई पिताजी का अभी तक कार्य था उस कार्य वो कार्य आपको मिल सकता है, वो जिम्मेदारी आपको मिल सकती है। व्यापार यदि है उनका तो व्यापार में भी आपकी बढ़ोतरी होती नजर आ रही है। इस दौरान आपकी संपत्ति में बढ़ोतरी होगी, साथ ही साथ आपकी आर्थिक स्थिति काफ़ी मजबूत बनी रहेगी और हर कार्य में आपको सफलता प्राप्त होगी। धनु राशि की यदि बात करते हैं तो आपको अधिक धन लाभ होगा, आय में आपकी वृद्धि होगी और कार्य क्षेत्र भी आपका मजबूत रहेगा। बड़ों से सम्मान प्राप्त होगा, साथ साथ लाभ भी होगा। मतलब जहाँ भी आप कार्य क्षेत्र में कहीं कार्य करते हैं या अपने घर में, तो अपने से बड़ों से जो है आपको लाभ होगा। जो भी आपसे उम्र में बड़े हैं, आपसे जो ज़्यादा है, तो ये आपको सम्मान करेंगे, साथ ही साथ आपको उनसे भी काफ़ी लाभ होगा। क्योंकि कई तरह की कई बार जो है किसी कार्य में जो अड़चन आती है वे धीरे धीरे दूर हो जाती है। कई बार इसमें बड़ों का ही रोल होता है। मकर राशि की बात करें तो आपको हानि अधिक होगी और लाभ कम ही होगा। व्यर्थ की यात्रा आपको करनी पड़ सकती है। कार्य में आपको असफलता नजर आ रही है, तो इस दौरान कोई भी नया कार्य आप शुरू ना करें, नहीं तो आपको हानि होने की संभावनाएं बन रही हैं। और बेकार की यात्रा करने से बचें। कहीं यदि बाहर जाने की सोच रहे हैं, कहीं आउट ऑफ कंट्री यात्रा करने की सोच रहे हैं, तो इस इस दौरान ये समय बिल्कुल भी अनुकूल नहीं है। इस दौरान क्या हुआ व्यापार या कोई नौकरी के लिए क्या हुआ अप्लाई कहीं, तो वो असंतोषजनक परिणाम आपके लिए रहेगा। तो मकर राशि के लिए समय बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। कुंभ राशि की बात करें तो आपके कार्य में सफलता होगी। इस दौरान कोई दृढ़ निश्चय लेकर आप कोई कार्य करेंगे। कोई रोग जो है आपको परेशान कर रहा है तो वो धीरे धीरे कम हो जाएगा। मानसिक रूप से आप काफ़ी सक्षम रहेंगे, काफ़ी मजबूत इस दौरान नजर आएगी। मीन राशि की यदि बात करें तो मीन राशि वालों के लिए समय बहुत अच्छा रहेगा। आपकी जो है स्थिति काफ़ी मजबूत रहने वाली है। धन लाभ आपको होगा। धन से जुड़ी हुई कोई भी समस्या है जो इस दौरान आपको दूर हो जाएगी। और कोई नई योजना आप बना रहे हैं तो वो भी आपकी पूरी होगी। कहीं जाने का प्लान है तो वो भी आपका सफल होगा। परिवार में जो है प्रेम बना रहेगा और धन लाभ की स्थिति आपकी बनी रहेगी, जिसके कारण आपको धन लाभ होता रहेगा। तो ये जो सभी राशियों का परिणाम आपने आज जाना कि जब सूर्य कुंभ राशि में प्रवेश करेगा। और वीडियो हमारी आगे भी ऐसे ही आप लोगों के लिए आती रहेगी। आप हमारी वीडियो को लाइक करें, उसको शेयर भी कर दें। साथ ही साथ यदि कोई बात आप हमसे पूछना चाहते हैं तो कमेंट में जवाब जरूर लिखें कि आपको वीडियो कैसी लगी। आपके सभी प्रश्नों का जवाब दिया जाएगा। और यदि कोई बात।